हेलो प्रेंट्स वेलकम बेक टू मेगनी पिसंट ग्यान एंड दोस्तो इस वीडियो मैं बात करने वाला हूँ रेडमी नोट नान प्रो स्मार्टपॉन के बारे में जो कि दोस्तो ये इंडिया के अंदर बहुत जद लॉंच होने वाला है और ये स्मार्टपॉन चाइना की एक most popular website पर भी listed हो चुका है और दोस्तो साओमी के CEO मनुक मार जैन ने भी ये officially confirm कर दिया है जैसा कि दोस्तो इसके अंदर आपको मिलने वाला है 108 मेगा पिक्सल का quad camera setup पंच ओल सल्पी camera MediaTek Dimensity 800 का SOC और 9080 का display panel तो चली दोस्तो बात कर लेते हैं Redmi Note 9 Pro स्मार्टपॉन के बारे में क्या कुछ मिलने वाला है आपको इस phone में और कब तक और कितनी price के अंदर ये इंडिया के अंदर भी launch होगा तो दोस्तो आप भी ये स्मार्टपॉन के लिए excited तो बने रहे इस और सी के साथ आपको quad camera setup भी मिलेगा और अब बात करते हैं इसकी display के बारे में तो इसके अंदर आपको 6.5 इंच की full HD प्लस एक IPS LCD display panel देखने को मिलने वाला है जो कि एक पंचॉल display panel होगा जहाँ पर आपको 9080 का refresh rate वाला display panel देखने को मिलने वाला है जिससे की दोस्तो इसकी display की quality में आपको और भी जदा improvement देखने को मिलने वाला है और दोस्तो इसमें आपको center में पंचॉल selfie camera और इसकी screen को protect करने के लिए gorilla glass 5 का protection भी मिल जाएगा और अब बात करते हैं इसके camera आज के बारे में तो इसके अंदर आपको rear side में quad camera setup देखने को मिलेगा जिसका primary sensor होगा 108 megapixel का जिसमें Sony का IMX686 का sensor यूज किया गया है और इसी के साथ आपको तीन lens और मिलेंगे जो कि यह इस 16 megapixel का एक ultraward angle lens 5 megapixel का depth sensing sensor और 2 megapixel का micro lens वहीं पर front side में आपको selfie के लिए एक 32 megapixel का center में पंचोल selfie camera भी मिलने वाला है और आप बात करेंगे प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तो इसकेंदर आपको media tech dimensity 800 का SOC देखने को मिलेगा जो कि दोस्तो काफी दमदर chipset है यानि कि इसमें आप कोई भी gaming या पर PUBG वरा खेलते हो तो इसमें आपको कोई भी lag या पर hanging issue की problem देखने को नहीं मिलेगी और दोस्तो इसकेंदर आपको मिलेगा out of the box android 10 का support जो की बेश डोगा MIUI 11 पर और वहीं पर अगर बात की जाज की बेंटरी के बारे में तो इसकेंदर आपको 5000 mh की बेंटरी देखने को मिलेगी जो की दोस्तो 30 watt के super fart charger को भी support करती है और box के अंदर ही आपको 30 watt का fart charger भी मिलने वाला है और दोस्तो इसके अंदर आपको type c port का support भी मिलेगा तो चली दोस्तो फाइनली अब बात कर लेटेंस की प्राजिंग और launch date के बारे में तो दोस्तो इसकी base brand यानि की 6GB, 64GB की प्राज होगी इंडिया के अंदर एप्रॉक्स 15,000 रुपीच 15,000 रुपा की प्राज में ये इंडियन मार्केट में लॉंच होगा और दोस्तो ये smartphone मार्च यापरे अप्रेल के मंत में लॉंच होने वाला है तो दोस्तो ये ती Redmi Note 9 Pro की प्राजिंग लॉंच डेट और specs I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीड इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना तो दोस्तो मैं मिल तो आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care